Hi guys, myself Arvind Bhargava. आज अपन जो डिस्कस करने वाले हैं SuperGrads के लिए, वो अपना जो IPM aptitude test है उसके लिए अपन स्ट्रेटजी प्लान कर रहे हैं, और स्ट्रेटजी में भी केवल और केवल मैथमेटिक्स के अराउंड। लेकिन इस बात का ध्यान रखना कि IPM aptitude test के अंदर मैथमेटिक्स के दो सेक्शन होते हैं। फर्स्ट सेक्शन एमसीक्यू टाइप का होता है और सेकंड शॉर्ट आंसर टाइप का होता है। तो अपन इसके क्या-क्या पॉइंट्स हो सकते हैं, कैसे कोई भी एक स्टूडेंट प्रिपरेशन प्लान करेगा, कैसे उसके अराउंड क्या-क्या सिलेबस हो सकता है, जनरली क्या कट ऑफ होता है, ये सारी चीजें अपन डिस्कस करने वाले हैं। और इस सेशन को देखने के बाद एक बहुत अच्छा आइडिया लग जाएगा आपको कि कंप्लीट जो मैथमेटिक्स सेक्शन है IPM टेस्ट के लिए, उसके अंदर क्या-क्या चीजें एक स्टूडेंट को ध्यान रखना चाहिए, किस टाइप का सिलेबस उसको पढ़ना चाहिए, और अगर बहुत सिंपल बोलूं तो उसका माइंडसेट क्या होना चाहिए। सबसे बड़ी चीज होती है माइंडसेट प्रिपरेशन के लिए कि आप किस डायरेक्शन में क्या सोचकर क्या प्लान करके आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो। तो वो सारी चीजें आपकी आज डिसाइड होंगी इस Super Strategy सेशन के अंदर। एक एक करके अपन केवल और केवल जरूरी पॉइंट्स अपन शामिल करेंगे, ठीक है। छोटा सेशन होगा बट बहुत वैल्यूबल होने वाला है। तो एक एक करके अपन पॉइंट्स को स्टार्ट करते हैं। बट आगे स्टार्ट करने से पहले एक पॉइंट मैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर कर दूं कि जब भी आप अपनी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी बनाओ वो 2020 वाले Exam को सामने रखकर मत करना। क्यों? क्योंकि because of कोविड नाइनटीन Exam के अंदर, Exam पैटर्न के अंदर, Exam के जो ड्यूरेशन है उसके अंदर बहुत सारे चेंजेस हुए थे, जिसकी वजह से बहुत सारी कट ऑफ्स के अंदर चेंज आए, पेपर के पैटर्न के अंदर चेंज आए। तो जब भी आप प्रिपरेशन के लिए सोच रहे हैं, अपनी स्ट्रेटजी बना रहे हैं, तब 2020 के Exam को सामने मत रखना, 2020 के पहले वाले Exam रखना, लाइक 2019, 2018। क्यों? क्योंकि वो नॉर्मल सिचुएशन में होने वाले Exam थे, ठीक है। 2020 बहुत सारे चेंजेस के साथ हुआ था, तो कभी भी 2020 एक आइडियल Exam नहीं हो सकता है, किसी के लिए एक एग्जाम्पल नहीं हो सकता जिसको देखकर कोई भी स्टूडेंट अपनी प्रिपरेशन प्लान करे, ऐसा नहीं होगा। तो अपन एक एक पॉइंट करके स्टार्ट कर रहे हैं। हालांकि अपन ने 2020 के लिए भी सामने रखा है, बट वो कभी भी एक एग्जाम्पल वाला Exam, एग्जाम्पल वाला एग्जामिनेशन आपका नहीं हो सकता, ठीक है। तो अपन स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट पॉइंट, इसके अराउंड अपने पास दो सेक्शन होंगे, मैथमेटिक्स एमसीक्यू टाइप और दूसरा मैथमेटिक्स शॉर्ट आंसर टाइप, ठीक है। एमसीक्यू टाइप Exam का मतलब है आपके पास फोर ऑप्शंस होते हैं जिसमें से आपको एक करेक्ट आंसर चूज करना होता है। शॉर्ट आंसर टाइप जो सेक्शन होता है उसके अंदर आपको वैल्यूज एंटर करनी होती हैं, वहां ऑप्शंस नहीं होते। बट दोनों सेक्शंस में क्या मेजर डिफरेंस होता है वो अपन आगे देखते हैं।
एमसीक्यू टाइप, जिसके अंदर आपके पास टोटल 40 क्वेश्चंस होते हैं। 40 क्वेश्चंस के बाद पर क्वेश्चन 4 मार्क्स का होता है, मतलब 40 इंटू फोर, वन सिक्सटी मार्क्स का कंप्लीट सेक्शन होता है। और यहाँ नेगेटिव मार्किंग होती है माइनस वन, मतलब अगर आपने करेक्ट आंसर किया तो प्लस फोर और रॉन्ग हुआ तो minus one. Sectional time 40 minutes होता है इस 40 क्वेश्चंस के लिए। और सेक्शनल कट ऑफ भी एप्लीकेबल होता है। सेक्शनल कट ऑफ पर अपन आगे जाकर और अच्छी बात करेंगे, but sectional cut off applicable होता है, ठीक है। तो ये एक थोड़ा सा जनरल आइडिया था आपका एमसीक्यू टाइप के सेक्शन का मैथमेटिक्स के। इसी का short answer type, short answer type में अगर आप देखोगे तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस 20 हो गए। एमसीक्यू टाइप में कितने थे? अ, 40, यहाँ कितने हो गए? 20। यहाँ भी पर क्वेश्चन 4 मार्क्स, तो टोटल 80 मार्क्स का यहाँ भी ये पूरा सेक्शन होगा। नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। शॉर्ट आंसर टाइप वाले सेक्शन के अंदर नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, इस बात का ध्यान रखना। सेक्शनल टाइम यहाँ भी 40 मिनट्स है, सेक्शनल कट ऑफ यहाँ भी है, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। शॉर्ट आंसर टाइप में नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इस बात का ध्यान रखना। एमसीक्यू टाइप में था। और आगे सेक्शनल कट ऑफ, जो सबसे बड़ा पॉइंट हो सकता है स्ट्रेटजी प्लान करते वक्त, कि जब कोई भी स्टूडेंट, कोई भी कैंडिडेट अपनी स्ट्रेटजी प्लान करेगा तो वो कट ऑफ को हमेशा सामने रखे। क्यों? क्योंकि कट ऑफ बहुत सारी चीजें इंडिकेट करता है। कट ऑफ आपको ये बताता है कि सेक्शन को कैसे हैंडल करना होता है, सेक्शन में क्या-क्या चीजें पढ़ना चाहिए, क्या-क्या चीजें छोड़ना चाहिए, ये सारी चीजें कहीं ना कहीं कट ऑफ से दिखती हैं। तो आपके सामने 2019 का भी कट ऑफ है और आपके सामने 2020 का भी कट ऑफ है। एमसीक्यू टाइप के Exam को अगर आप ध्यान से देखो, 2019 में 40 क्वेश्चंस थे, ठीक है, और पर क्वेश्चन आपका 4 मार्क्स का था, मतलब 160 मार्क्स। उसके अंदर सेक्शनल कट ऑफ था 31 मार्क्स, और विदाउट सेक्शनल कट ऑफ के आप कभी भी Exam क्लियर नहीं कर पाएंगे, याद रखना। इवन आपके ओवरऑल मार्क्स जो ओवरऑल कट ऑफ होता है उसको क्रॉस कर रहे हो। जैसे किसी ने बोला कि ओवरऑल कट ऑफ 120 मार्क्स गया, बट किसी भी स्टूडेंट के 160 आ रहे हैं, और अगर किसी भी एक सेक्शन के अंदर अगर आपका सेक्शनल कट ऑफ क्लियर नहीं हुआ तो इवन आपका ओवरऑल कट ऑफ क्लियर हो गया, उसके बाद भी आप Exam को क्लियर नहीं कर पाएंगे। तो सेक्शन कट ऑफ बहुत जरूरी होता है। हर साल कुछ ना कुछ स्टूडेंट्स का नंबर ऐसा जरूर होता है जिनके ओवरऑल मार्क्स बहुत अच्छे होते हैं, बट कोई एक सेक्शन ऐसा होता है जिसके अंदर कट ऑफ क्लियर नहीं होता, और वो कोई एक सेक्शन ज्यादातर मैथमेटिक्स में से ही कोई होता है। क्यों? क्योंकि जो आपका एक और सेक्शन और होता है Exam के अंदर, इंग्लिश लैंग्वेज वाला, जनरली वो थोड़ा सा सिंपल साइड होता है, मतलब वहां कट ऑफ क्लियर होने के चांस जनरली ज्यादा होते हैं। जब भी कट ऑफ रुकता है, सेक्शनल कट ऑफ रुकता है, वो या तो एमसीक्यू वाले Exam में रुकेगा मैथ्स का, या फिर आपके शॉर्ट आंसर वाले में रुकेगा। तो इस बात का ध्यान रखना, सेक्शनल कट ऑफ बहुत जरूरी होता है। हर सेक्शन के अंदर आपको उतना तो सॉल्व करना पड़ेगा जिससे उसका सेक्शनल कट ऑफ क्लियर हो जाए। तो 2019 के अंदर एमसीक्यू टाइप जो था वो 160 मार्क्स का था, उसमें से section cut off 31 marks and 2020 में जनरल, अ, पेपर का पैटर्न चेंज हो गया था, जिसकी वजह से वो 160 ना रहकर 80 मार्क्स का पेपर हो गया था, नंबर ऑफ क्वेश्चंस हाफ हो गए थे। लेकिन एक और बड़ा चेंज हुआ था 2020 में टाइमिंग को लेकर। टाइमिंग में भी चेंज हुए थे, लेकिन जिस प्रोपोर्शन में क्वेश्चन चेंज हुए थे उस प्रोपोर्शन में टाइमिंग चेंज नहीं हुए और उसकी वजह से कट ऑफ थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। आउट ऑफ 80 वहां भी 26 मार्क्स दिख रहा है आपको। तो आपको कितनी बार ये कंपेयर हो सकता है कि यार कट ऑफ मार्क्स में कोई मेजर डिफरेंस नहीं आया, उसके पीछे एक बड़ा रीजन <coughs> हाँ, पेपर की ड्यूरेशन हो सकती है। तो आई थिंक एमसीक्यू टाइप 31 मार्क्स और 2019 में, वहीं 2020 में 26 मार्क्स आउट ऑफ 80। ऐसे टाइप में देखते हैं आउट ऑफ 80 मार्क्स 20 मार्क्स, याद रखना 4 मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है, 20 मार्क्स मतलब सिंप्लीफाई क्वेश्चंस आउट ऑफ 20। और वहीं आपको ऐसे टाइप में भी 20 मार्क्स दिख रहा है 2020 में, वहां 40 मार्क्स का पेपर था। इसके पीछे मैं आपको रीजन बताऊं, 2020 में ऐसे टाइप वाला जो सेक्शन था वो सिंपल था, तो इस बात का ध्यान रखना। कट ऑफ जो सेक्शनल कट ऑफ है वो दो तीन चीजों पे जनरली <clears throat> डिपेंड करता है। एक तो पेपर का डिफिकल्टी लेवल, उस पर्टिकुलर सेक्शन का डिफिकल्टी लेवल कितना था, वहां टाइम ड्यूरेशन क्या थी। जनरली टाइम ड्यूरेशन फिक्स होती है, बट 2020 में टाइम ड्यूरेशन में चेंज हुआ था, जिसकी वजह से कट ऑफ भी थोड़े से डिस्टर्ब हुए। सो आई थिंक इसको देखकर आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से आपको पढ़ाई करना चाहिए। मतलब आपको एमसीक्यू वाले सेक्शन के अंदर हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना जरूरी नहीं है। इवन एक पॉइंट और कि आपके अगर सेक्शनल कट ऑफ निकल गए, इसका मतलब आपका पेपर क्लियर हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सेक्शनल कट ऑफ क्लियर होने के बाद एक कट ऑफ और निकलता है जिसको एप्टीट्यूड टेस्ट स्कोर बोलते हैं, एटीएस, एप्टीट्यूड टेस्ट स्कोर। उसके लिए एक सेपरेट फॉर्मूला होता है जिसका यूज किया जाता है। वो फॉर्मूला यहाँ डिस्कस करने का कोई मीनिंग नहीं है, बहुत सिंपल फॉर्मूला होता है, ठीक है। बट वो फॉर्मूला आपके ओवरऑल कट ऑफ को डिसाइड करता है। उसके लिए कैलकुलेशन होती है जो 2020 में चेंज हो गई थी, 2019 तक अलग कैलकुलेशन थी, 2020 में अलग कैलकुलेशन थी, ठीक है। लेकिन सेक्शनल कट ऑफ पहली एक, अ, आपके सामने एक रिस्ट्रिक्शन होगा जिसको आपको क्रॉस करना पड़ेगा। फिर सेकंड आएगा एटीएस, एप्टीट्यूड टेस्ट स्कोर, जिसको क्रॉस करने के बाद फिर आपका फाइनल सिलेक्शन होगा किसके लिए, रिटर्न जो भी टेस्ट था आपका वो क्लियर हो जाएगा, फिर आप नेक्स्ट स्टेज के लिए कॉल किए जाएंगे। तो कहने का मतलब बड़ा सिंपल, सेक्शनल कट ऑफ एक बड़ा बैरियर होता है स्टूडेंट्स के सामने आईपीएम एप्टीट्यूड टेस्ट के अंदर। पहले ये क्लियर करना है, फिर आपको एप्टीट्यूड जो स्कोर है, ठीक है, उसको आपको ओवरऑल वाले को आपको क्या करना है, क्रॉस करना है। बट सेक्शनल अगर क्लियर नहीं है तो भला आपका ओवरऑल वाला उससे ऊपर चला जाए तो भी आपका, अ, रिटर्न क्लियर नहीं होगा। बट इसको ध्यान रखना सेक्शनल कट ऑफ को, क्योंकि इसको लेकर अगर अपन आगे सिलेबस में ध्यान रखेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं।
Syllabus for the mathematics MCQ and essay type. MCQ और एसे का कोई सेपरेट अलग-अलग सिलेबस नहीं है, दोनों का एक ओवरऑल सिलेबस है जिसमें कहीं से भी क्वेश्चन कहीं किसी के भी अंदर आ सकते हैं। कोई ऐसी बहुत बाउंडेशन नहीं है कि यार ये इस वाले टॉपिक से एमसीक्यू में आते हैं या इस वाले टॉपिक से ऐसे में ही आते हैं, ठीक है। बट फिर भी कहीं कहीं एक ओवरऑल अगर देखें तो आपको ये सामने जो टॉपिक्स दिख रहे हैं इन्हीं सारे टॉपिक्स को लेकर आपके क्वेश्चंस एमसीक्यू और ऐसे टाइप वाले सेक्शन के अंदर आते हैं, ठीक है। मैंने इन टॉपिक्स को जनरली दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। जो फर्स्ट आपको कॉलम दिख रहा है वो एप्टीट्यूड साइड जाता है। एप्टीट्यूड साइड जाता है मतलब जिसमें कॉमन एप्टीट्यूड वाले क्वेश्चन ज्यादा होते हैं। जो सेकंड वाली आपको कॉलम दिख रहा है उसमें जनरली हायर मैथ्स या वो वाला मैथ्स जो आप इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ते हैं वो वाला मैथ्स का सेक्शन जाता है। लेकिन बच्चों आप जब टॉपिक्स की पढ़ाई करोगे, इन टॉपिक्स को जब पढ़ोगे तो इस बात का ध्यान रखना कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जिनको बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है। इसका ध्यान रखेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। अगर मैं बात करूं वो कौन-कौन से हो सकते हैं, तो वो आपके सामने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हो सकता है, ठीक है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हो सकता है। ट्रिग्नो में भी कुछ पार्ट ऐसा हो सकता है जिसको आप अवॉइड कर सकते हो। बहुत बेसिक ट्रिग्नोमेट्री पढ़ना, ठीक है, बहुत ज्यादा डीप में जाके ट्रिग्नोमेट्री मत पढ़ना, ठीक है। Same for functions and graph, function and graph में भी एक बेसिक नॉलेज आपको इनका लेना है, ठीक है। आपको कौन से टॉपिक इनमें ज्यादा पढ़ना है, मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट्स, पिछले कुछ सालों में बहुत अच्छे नंबर ऑफ क्वेश्चंस आए, लॉगरिदम्स बहुत अच्छे क्वेश्चंस आए, ठीक है। इनइक्वलिटीज, ये बहुत जरूरी टॉपिक है, सब लोग पढ़ना इसको, ठीक है। पीएनसी प्रोबेबिलिटी, तो ये तो जरूरी है ही सही, ठीक है। तो किन दो तीन टॉपिक को आप कम पढ़ सकते हो, ट्रिग्नो को कम पढ़ सकते हो और दूसरा फंक्शन एंड ग्राफ्स को थोड़ा सा कम पढ़ सकते हो, और एक और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, इसको भी आप जब जस्ट केवल बेसिक नॉलेज लेना, इसके अलावा और ज्यादा कुछ नहीं, ठीक है। और इधर एप्टीट्यूड साइड अगर देखो, एप्टीट्यूड साइड अगर देखो तो सारे जो टॉपिक्स आपको दिख रहे हैं वो बहुत अच्छे टॉपिक हैं एग्जाम वाइज, मतलब इनसे कहीं ना कहीं आपको क्वेश्चंस दिखते ही रहेंगे हर साल, ठीक है। डेटा इंटरप्रिटेशन को जरूर करना। डेटा इंटरप्रिटेशन के पीछे, सॉल्व करने के पीछे एक रीजन है, क्योंकि जनरली डेटा इंटरप्रिटेशन का जब भी एक सेट आता है, एक सेट आपको फाइव क्वेश्चंस देकर जाता है, और आपको ने अभी कट ऑफ देखा था, फाइव क्वेश्चंस मतलब ट्वेंटी मार्क्स, और ट्वेंटी मार्क्स बड़ा रोल प्ले करते हैं एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो डेटा इंटरप्रिटेशन को अच्छे से सॉल्व कर लेना। जनरली लोग डेटा इंटरप्रिटेशन में एक मिस्टेक कर देते हैं, क्यों? क्योंकि लोग सोचते हैं यार ग्राफ्स को तो देखना बहुत आसान है, हम कैलकुलेशन कर ही लेंगे, ग्राफ तो हो ही जाएगा। बट जब एग्जाम टाइम पर एक नए टाइप का ग्राफ हमें सामने दिखता है, वहां लोग जनरली उसके सारे क्वेश्चन कन्वर्ट नहीं कर पाते। तो इस बात का ध्यान रखना, डेटा इंटरप्रिटेशन को प्रॉपर सॉल्व करना एग्जाम से पहले, कुछ नंबर ऑफ ग्राफ्स जरूर सॉल्व करके जाना, क्योंकि अगर वहां डेटा इंटरप्रिटेशन आएगा एग्जाम के अंदर तो आपने अगर पहले से सॉल्व किया है तो ये आपको बहुत हेल्प करेगा।
ठीक है। और अगर आप एकदम नए कि यार डीआई तो बन जाता है, डीआई में क्या होता है, ग्राफ ही तो होता है, सॉल्व कर लेंगे, वहां जाकर नहीं बनता। लोग, अ, 19 में भी लोगों ने ये गलती की थी, 20 में भी लोगों ने ये गलती की थी, ठीक है। दूसरा एक जरूरी पॉइंट जिसकी वजह से लोगों का सेक्शनल कट ऑफ रुकता है, वो ये कि पेपर को देखकर ये डिसाइड करना कि कौन से क्वेश्चंस डुएबल हैं और कौन से क्वेश्चंस नहीं हैं। ये प्रिपरेशन स्ट्रेटजी का सबसे बड़ा पार्ट होता है जो आपको आईपीएम एप्टीट्यूड टेस्ट में बड़ा रोल प्ले करता है। इस बात का ध्यान रखना। लोग ये गलती करते हैं जनरली, हर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हैं, हर क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि पिछले इतने ईयर्स में मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है उन बच्चों के साथ जो जनरली एक अच्छे प्लान के साथ गए और उन लोगों ने अपना रिटर्न क्लियर किया, ठीक है। आप हर क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करोगे, या तो आपका कहीं ना कहीं सेक्शनल कट ऑफ बिगड़ जाएगा या ओवरऑल कट ऑफ बिगड़ जाएगा, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। जैसे अगर मैं बोलूं एक बहुत अच्छा point, English language generally scoring होता है मैथ्स के कंपैरिजन में, तो ये बिल्कुल सच है। हर साल जो इंग्लिश लैंग्वेज का जो सेक्शन आता है, तीन सेक्शन होते हैं, मैथ्स के दो सेक्शन, एमसीक्यू और शॉर्ट आंसर टाइप, और एक English language. English language generally scoring section होता है, मतलब वहां अपन ये गलती नहीं करें कि बहुत लिमिटेड क्वेश्चन करें, वहां अपन को इवन कंप्लीट सेक्शन अटेम्प्ट करना है। क्यों? क्योंकि सर वो डुएबल होता है, क्योंकि सर वो स्कोरिंग होता है, क्वेश्चंस करेक्ट होने के चांस ज्यादा होते हैं। मैथ्स में सोच समझकर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, कहीं क्वेश्चन रॉन्ग ना हो जाए। क्यों? क्योंकि सारे क्वेश्चन आपको मैथ के अंदर नहीं करना। शॉर्ट आंसर टाइप वाले के अंदर बहुत ध्यान रखना, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। नेगेटिव मार्किंग नहीं है मतलब सारे क्वेश्चन तो अटेम्प्ट करना है, क्योंकि कोई रॉन्ग होगा तो हमें कोई लॉस नहीं होगा। लेकिन वहां भी ये जरूर देखना है कि कौन सा क्वेश्चन मैं एकदम बहुत अच्छे से सॉल्व करूं जिससे वो ज्यादा करेक्ट होने के चांस ज्यादा हो जाएं। एमसीक्यू में क्वेश्चंस का सिलेक्शन बहुत जरूरी है। तो ये आपकी एक प्रेप स्ट्रेटजी होना चाहिए कि आप कैसे तीनों सेक्शन को सोचकर समझकर सॉल्व करो। देखना बहुत सारे सेक्शंस नहीं है तो आपको ज्यादा कुछ ये नहीं है कि यार ये भी पढ़ना ये भी पढ़ना। Generally mathematics and English language, English language में कॉम्प्रिहेंशन का बहुत ध्यान रखना है क्योंकि ज्यादा पेपर कॉम्प्रिहेंशन के अराउंड होता है, तो इसका मतलब वहां स्कोर ज्यादा होगा मेरा as compare to mathematics. But sectional आपके पास टाइमिंग है, सेक्शनल कट ऑफ है, ठीक है, तो इन दोनों चीजों का ध्यान रखना कि सेक्शंस भी क्लियर हो, ओवरऑल भी क्लियर हो। ये वाली बात ठीक है सबको। और ये सारे जो टॉपिक्स लिख रहे हैं ये सारे टॉपिक्स डुएबल हैं, मतलब इन टॉपिक्स में ऐसा कुछ नहीं है कि किसी टॉपिक के अंदर बहुत कोई रॉकेट साइंस हो। बट एक काम कर सकते हो, कोई एक टॉपिक अगर किसी को बहुत डिफिकल्ट लग रहा है वो उसको कॉम्पनसेट कर सकता है दूसरे टॉपिक में ज्यादा काम करके। क्यों? क्योंकि वहां चॉइस हो सकती है आपके पास, यार एक क्वेश्चन अगर मैंने लीव कर दिया उसकी जगह मैंने दूसरा क्वेश्चन करेक्ट कर दिया, ठीक है। तो अपने खुद की प्रिपरेशन को आप इस तरीके से बैलेंस कर सकते हो। सो आई थिंक टॉपिक्स के अराउंड स्टोरी क्लियर है।
प्रेप स्ट्रेटजी जो अपन अभी डिस्कस कर रहे थे, बेसिक एप्टीट्यूड टॉपिक्स जो अभी मैंने बताए थे, जो लेफ्ट साइड में लिख रहे थे, उनमें से कोई भी टॉपिक मत छोड़ना, ठीक है। हायर मैथमेटिक्स जो सेकंड रो थी, सेकंड वाला जो आपके पास कॉलम था, उसके अराउंड बात कर रहा था मैं कि आप उसमें से कुछ टॉपिक्स को थोड़ा सा कम पढ़ो, कुछ टॉपिक्स को ज्यादा अच्छे से पढ़ो। क्यों? क्योंकि सारे टॉपिक्स का वेटेज एक जैसा नहीं होता। जो मैंने दो तीन टॉपिक आपको मार्क किए अभी, ठीक है, उनको कम भी पढ़ोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है। बहुत रैंडम इलेवन ट्वेल्थ के टॉपिक्स मत पढ़ना। जनरली मैंने देखा है जिन लोगों का इलेवन ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स ज्यादा अच्छा होता है, उन्हें लगता है मैं बिल्कुल आईआईटी मेंस या आईआईटी एडवांस जैसी पढ़ाई करूं मैथ की तो मेरा पेपर निकल जाएगा। नहीं, याद रखना ये एप्टीट्यूड टेस्ट है, ये आईआईटी का Exam नहीं है। यहाँ आपके लॉजिक, यहाँ आपकी डिसीजन मेकिंग बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, ना कि आपको मैथमेटिक्स बहुत ज्यादा है, ठीक है। मैथमेटिक्स आता है, बहुत अच्छी बात है, उसका फायदा होगा आपको, बट ऐसा नहीं है कि मैंने सब कुछ मैथमेटिक्स पर ही डिपेंड कर दिया। नहीं, आपको एक अपना खुद का दिमाग भी इस्तेमाल करना है प्रिपरेशन स्ट्रेटजी बनाते वक्त, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। टेस्ट, टेस्ट एक बड़ा रोल प्ले करते हैं। जब भी आप क्वेश्चन, अ, आईपीएम के लिए Exam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, याद रखना अगर मॉक टेस्ट नहीं लिखेंगे आप तो फिर आप कितनी भी अच्छी पढ़ाई कर लें, आपके पेपर पे हमेशा डाउट ही रहेगा। क्यों? क्योंकि आपने कभी मॉक टेस्ट सॉल्व नहीं किए। और लोग जनरली ये गलती करते हैं, खासकर वो लोग जो लोग बोर्ड्स के चक्कर में उलझे हुए रहते हैं, और जैसे ही उनके बोर्ड्स कंप्लीट होते हैं, मार्च एंड होता है, और जब उनके पास मुश्किल से वन मंथ के अराउंड टाइम होता है, अब वन मंथ के अंदर उन्हें ये समझ नहीं आता क्या मैथमेटिक्स पढ़ूं, क्या एप्टीट्यूड पढ़ूं, क्या इंग्लिश लैंग्वेज, क्या मॉक टेस्ट, और वो कैसे भी करके एकदम हड़बड़ी में पूरा अपना एक महीना निकाल देते हैं। फिर उसके बाद सोचते हैं यार मेरा पेपर क्यों नहीं निकला। क्यों? क्योंकि आपने पहले से प्रिपरेशन नहीं की। कम कम पढ़ाई करो, बट अभी से पढ़ाई स्टार्ट करो, ठीक है। बोर्ड्स के बाद जो टाइम बचता है उसमें केवल और केवल रिवीजन ज्यादा अच्छे से करना है अपन को, ठीक है। टेस्ट अभी से लिखना स्टार्ट करो। एक चीज और होती है टेस्ट के साथ, जनरली मैंने देखा है लोग मार्क्स कम आएंगे इस डर से क्या नहीं लिखते, टेस्ट नहीं लिखते। बेटा मार्क्स कम आएंगे ये आज मालूम चल जाएगा तो उसके अकॉर्डिंग मैं प्रिपरेशन कर सकता हूं। Exam से कुछ दिन पहले मालूम चलेगा, प्रॉब्लम हो जाएगी। सो I think आप समझ रहे होंगे मॉक टेस्ट कितने वैल्यूएबल होते हैं प्रिपरेशन के लिए। डाउट के लिए, डाउट्स के, डाउट्स को क्लियर करने के लिए जो भी मीडियम आपके पास है, आप जैसे भी डाउट क्लियर कर रहे हो वहां कोशिश करें अपने डाउट्स को क्लियर करें। विदाउट अगर आप डाउट क्लियरिंग किए अगर अपने टॉपिक्स को आगे बढ़ा रहे हैं, मतलब कुछ ना कुछ पॉइंट्स ऐसे रह रहे हैं जो आपको नहीं आते, तो डाउट्स क्लियरिंग का बिल्कुल ध्यान रखना। अटेम्प्ट्स एंड नेगेटिव मार्किंग मैंने अभी डिस्कस किया था। शॉर्ट आंसर टाइप के अंदर नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, ऑल क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है, एमसीक्यू सोच समझ कर अटेम्प्ट करना है, इंग्लिश में जनरली ज्यादा अटेम्प्ट करना है, क्यों? क्योंकि स्कोरिंग सेक्शन होता है, करेक्ट होने के चांस ज्यादा होते हैं। और जनरली एक ट्वेल्थ का अगर कोई एवरेज लेवल का बच्चा होता है उसका इंग्लिश लैंग्वेज एटलीस्ट इतना तो होता है कि वो एक अच्छा स्कोर तक आराम से पहुंच जाता है, ठीक है। तो दिमाग में एक बेसिक आइडिया हो अटेम्प्ट्स का और नेगेटिव मार्किंग का। सो आई थिंक ये सारी चीजें आप लोगों को बड़ी हेल्प करेंगी और इन्हीं सब के अराउंड आप लोग जरूर सोचना। 2020 का एग्जाम्पल अपने सामने मत रखना क्योंकि वो एक स्पेशल केस था, वहां पेपर का पैटर्न चेंज हुआ था, पेपर की ड्यूरेशन चेंज हुई थी, क्वेश्चंस के जो नंबर थे वो चेंज हुए थे, कट ऑफ चेंज हुए इस वजह से, तो उसको एग्जाम्पल मत रखना, एग्जाम्पल 2019 का एग्जाम रखना, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन बनाना। So I think this is from my side. मैंने बहुत सारी चीजें आपकी क्लियर करने की कोशिश की और पॉइंट टू पॉइंट अपन ने डिस्कशन किया क्या क्या बेस्ट चीजें हो सकती हैं जो आप लोगों को ध्यान में रखना चाहिए। So guys thank you so much, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करते रहें, ठीक है। SuperGrade के यूट्यूब चैनल को भी अपन को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है। Thank you, thank you everyone.